हेलो पीपल, मैं हूँ Cyan Merc and welcome back to the channel. जी हाँ गाइस, मुझे पता है बहुत दिनों के बाद वीडियो आ रही है। लास्ट वीडियो अगर आपने देखा होगा तो उसमें आपने देखा कि कैसे मैंने अपना ग्रेजुएशन सेरेमनी अटेंड किया, कैसे मुझे मास्टर्स डिग्री अवार्ड किया गया। मैं बहुत खुश हूँ guys, thank you so much for all your support and everything. तो गाइस, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अमेरिकन वीज़ा। बहुत सारे सब्सक्राइबर्स का मुझे क्वेश्चन आ रहा था, सर अमेरिकन वीज़ा कैसे अप्लाई कर, खासकर B1/B2। तो गाइस, हाल ही में मैंने वीज़ा अप्लाई किया था। मैं आपको पहले ये बता दूं कि मेरा वीज़ा भी रिजेक्ट हुआ था। तो गाइस, वीज़ा जब रिजेक्ट होता है तो हमें मायूस नहीं होना चाहिए। देखिए गाइस, वीज़ा ही है, उनके पास कोई भी वजह हो सकती है रिजेक्ट करने को। खासकर जब बात करते हैं हम अमेरिकन वीज़ा की तो बहुत स्ट्रिक्ट होता है उनका रूल्स। तो जब मैंने अप्लाई किया था 2017 में, मेरा भी रिजेक्ट हुआ था। तो आप ऐसा मत सोचिए कि आ, हर एक वीज़ा मुझे मिल जाता है, किसी का भी वीज़ा रिजेक्ट हो सकता है। आपको हमेशा पॉजिटिव सोचना चाहिए। तो गाइज़, मैं आपको डिटेल में समझाता हूँ मैंने कैसे किया। सबसे पहली बात मैं आपको बता दूँ, मैंने वीज़ा अप्लाई किया था लातविया से, जहाँ मैं इस वक्त हूँ, जो कि एक शेंगन कंट्री, यूरोपियन कंट्री है। तो होता ये है ना गाइस कि जब हम इंडिया में जाके अप्लाई करते हैं तो फर्स्ट ऑफ ऑल वहाँ अपॉइंटमेंट मिलती नहीं है, वहाँ के आ, बहुत सारा क्राउड होता है और वहाँ पे जो वीज़ा ऑफिसर्स बैठे होते हैं अमेरिकन एम्बेसी में, वो कुछ ज़्यादा ही स्ट्रिक्ट वे से, बड़ी ही कड़ाई से आपके एप्लीकेशन को डील करते हैं। लेकिन जब आप Europe से अप्लाई करते हैं तो इसके फ़ायदे ये है कि फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल यहाँ अपॉइंटमेंट के लिए आपको ज़्यादा वेट करना नहीं होता है। दूसरी बात, यहाँ के जो लोग हैं वो ऑलरेडी जब आपका एप्लीकेशन देखते हैं वो समझ जाते हैं कि ये जो पर्सन है ये बहुत टाइम से Europe में है, तो वो ज़्यादा सवाल जवाब से नहीं करते हैं। वो आपका एप्लीकेशन देखते हैं, आपकी ट्रैवल हिस्ट्री देखते हैं और फाइनेंशियल सिचुएशन उन्हें देखने की ज़रूरत पड़ती नहीं, क्योंकि कोई बंदा अगर Europe में ढाई साल से है तो बाय डिफ़ॉल्ट ये समझ में आता है कि उसके पास अच्छे खासे फंड्स होंगे, इसीलिए वो Europe में सस्टेन कर पाया। तो मैं आपको अभी क्विकली बता दूं एक शॉर्ट समरी। तो मैंने क्या किया था, मैं एक वेबसाइट है U S travel docs dot com, उस वेबसाइट पे मैं गया था। वहाँ पे मैंने application, visa application form fill किया, उसे कहा जाता है DS-160। उसकी जो चार्ज है गाइस वो है 175 यूरो। तो 175 यूरो मैंने पे किया था, एप्लीकेशन फॉर्म भर दिया था। उसके बाद आपको एक कंफर्मेशन या कहिए अपॉइंटमेंट फॉर्म आपको मिल जाता है, अपॉइंटमेंट लेटर आपको मिल जाता है। तो जब आप ये फॉर्म भर देते हैं DS-160, आपको कंफर्मेशन ऑफ अपॉइंटमेंट मिल जाता है। बस वही डॉक्यूमेंट आपको यहाँ लेके जाना होता है। तो जब मैंने वो फॉर्म फिल किया, मेरी एक प्रीवियस वीडियो आप जाके चेक कर सकते हो, उसमें मैंने मेंशन किया कैसे DS-160 form भरा भरते हैं।
तो उसके बाद गाइस मैंने पेमेंट की 175 यूरो। उसके बाद वो ले गया मुझे एक पेज पे जहाँ आपको अपॉइंटमेंट बुक करनी होती है। तो लकीली वहाँ पे जब मैं अपॉइंटमेंट पेज पे गया तो दो दिन बाद की अपॉइंटमेंट अवेलेबल थी, तो मैंने दो दिन बाद की अपॉइंटमेंट ले ली। और जब मैं दो दिन के बाद वहाँ गया अमेरिकन एम्बेसी में, तो दो चेक पॉइंट होते हैं। फर्स्ट चेक पॉइंट पे वो आपका पासपोर्ट देखते हैं, बाहर ही इंटरकॉम होता है, आपको ऐसे अंदर आप जाने देते नहीं हैं। अब आप वो बटन दबाते हैं तो आपसे आपका नाम पूछते हैं, फिर आपको अंदर बुलाते हैं, आपका पासपोर्ट देखते हैं, फिर आपसे पूछते हैं कोई मेटल है या कोई भी वॉच, जो भी चीज़ है वो आपको निकालने बोलेंगे और आपको एक अलग से बैग देते हैं, उसमें आपको रखना होता है। तो मैंने अपना मोबाइल, वॉच जो भी था मैंने वहाँ रख दिया। फिर उसके बाद थोड़ी दूर लाइक सौ मीटर आपको चलना होता है। सौ मीटर चलने के बाद सौ मीटर चलने के बाद एक दूसरा कैबिन होता है जहाँ लोग बैठे होते हैं। तो मैं वहाँ चले गया और वहाँ जाते ही मैंने देखा कि मेरा अपॉइंटमेंट जो था वो साढ़े दस बजे का था, तो मैं दस बजे उस रूम में पहुँच चुका था। तो जब मैं वहाँ गया तो वहाँ मेरे पहले बहुत सारे लोग बैठे थे, डिफरेंट नेशनल, रशियंस थे, टर्किश लोग थे, चाइनीज़ लोग थे। तो धीरे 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 मैं वहाँ वेट करता गया करता गया करता गया, लेकिन दो घंटे बाद भी मेरा नंबर नहीं आया। जब दो घंटे बाद मेरा नंबर नहीं आया तो मुझे थोड़ा डाउट होने लगा कि बॉस कुछ गलत तो नहीं होगा, या मेरा एप्लीकेशन फॉर्म में कुछ प्रॉब्लम होगा, या हो सकता है कि आ, मैंने कुछ इन्फॉर्मेशन गलत भर दिया या उन्होंने सीधा रिजेक्ट कर दिया। तो जब मैंने देखा कि सब लोग चले गए वहाँ से, तब मैंने सोचा जाके उनसे पूछूँ। तो मैं काउंटर पे वहाँ पे गया, मैंने उनसे पूछा एक्सक्यूज़ मी, क्या हुआ, सबका नंबर आ गया? क्योंकि जब आप वहाँ जाते हो, आप बैठते हो ना, तो आपको एक टोकन नंबर मिलता है। मेरा टोकन नंबर था वन थर्टी फाइव, तो वन से लेके टू फिफ्टी तक सभी का नंबर आ गया था। मेरा और दो और बंदियाँ थी, मुझे पता नहीं कौन सी कंट्री की थी वो, बट वो उनका नंबर भी नहीं आता। तब मैंने जाके काउंटर पे पूछा कि एक्सक्यूज़ मी मैम, ये वहाँ पे सब इंग्लिश में ही बात होती है, मैं आपको हिंदी में ट्रांसलेट करके बता देता हूँ। मैंने उनको अपना पासपोर्ट दिखाया, बोला मैम ऐसी सी बात है, मेरा नंबर क्यों नहीं आया? तो बोली जस्ट let me check. तो उन्होंने चेक किया, बोला I am sorry, आपका जो डॉक्यूमेंट था वो साइड में हम रख दिए थे, प्रॉब्लम हो गया, I am sorry. तो उन्होंने अपोलोजाइज़ किया, फिर मैं जाके बैठ गया। फिर दो मिनट बाद मुझे काउंटर पे बुलाया। तो गाइस वहाँ पे एक कैबिन बना होता है, ऐसा एक कैबिन होता है, यहाँ पे लोग सामने बैठे होते हैं, एक कैबिन होता है, कांच लगा होता है। तो मैं गया, उन्होंने मुझसे पूछा yes hi, can you tell me the reason, आप uh, क्यों अमेरिका जाना चाहते हैं? उन्होंने सिंपली बता दिया कि मैं यहाँ एक स्टूडेंट हूँ, तो मेरे अभी छुट्टियाँ पड़ने वाली है, वेकेशंस आने वाले हैं, तो मैं सिर्फ वहाँ पे एक टूरिस्ट के पर्पज़ पे जाना चाहता हूँ। सेकंड क्वेश्चन उस वीज़ा ऑफिसर ने, उस लेडी ऑफिसर थी, उन्होंने मुझको पूछा कि आप क्या फंड्स, आपके पास फंड्स है, कौन आपका खर्चा उठाएगा वहाँ जाने का? तो मैंने बोल दिया मेरे पास भी पैसे हैं और मेरी फैमिली भी सपोर्ट कर देगी। उसके बाद गाइस उस लेडी ने मुझसे एक भी क्वेश्चन नहीं पूछा, सीधा मुझसे कहा your congratulations, your visa has been approved और तीन दिन बाद आपका पासपोर्ट आपके घर पे आ जाएगा। तो एक और इम्पोर्टेंट बात मैं आपको बता दूँगा, जब आप एप्लीकेशन फॉर्म भरते हैं, जब आप पेमेंट कर देते हैं 175 यूरो की, तभी आपको अपॉइंटमेंट पेज पे ले जाता है। अपॉइंटमेंट पेज पे अपॉइंटमेंट बुक करने के बाद आपको एक दूसरी वेबसाइट पे जाना होता है, जो कि होता है इनका ऑफिशियल कुरियर। तो अमेरिकन एम्बेसी ने अपना कुरियर सर्विसेज केटर किया है। एक कुरियर सर्विस है, इसका नाम है वेलो कुरियर। लातविया में अलग अलग देश में अलग अलग कंपनी हो सकती है। जैसे कि इंडिया में मीडिएटर जो है वो है वी एफ एस ग्लोबल, जो कि हर एक कंट्री से टाई अप है। अगर किसी इंडियन को वीज़ा एप्लीकेशन करना है तो उसे वी एफ एस ग्लोबल के थ्रू जाना होता है। उसी तरह इस कुरियर के थ्रू मुझे जाना पड़ा। मैंने उस कुरियर की वेबसाइट पे मैं वहाँ पे गया, वहाँ पे मैंने अपना डिटेल भरा, एड्रेस, टेलीफोन नंबर, एवरीथिंग। फिर उन्होंने एक लेबल दी है, रिटर्न लेबल। तो वो लेबल आपको प्रिंट आउट करना होता है। उस लेबल को आपको ए फोर एनवलोप पे वहाँ पे चिपकाना होता है। तो जब आप जाते हैं अपने अपॉइंटमेंट के दिन, जब आप यूएस एम्बेसी में जाएंगे तो आपसे वो ये एनवलोप ले लेते हैं जिस पे वो लेबल लगा होता है। तो अगर आपका वीज़ा वहीं अप्रूव हो गया तो वो वही एनवलोप लेके पासपोर्ट आपका उसी एनवलोप में वीज़ा लगाने के बाद उसी एनवलोप में पासपोर्ट डाल के आपके घर तक वो एनवलोप आ जाता है। इस एनवलोप की जो चार्ज थी रिटर्न लेबल की, वो थी सिर्फ आठ यूरो। टोटल गाइस मैंने भरा one seventy five euro visa fees और आठ यूरो, लाइक तो लगभग बीस हज़ार इंडियन रुपीस में आप कह सकते हैं। और तीन दिन के बाद, एग्जैक्ट गाइस तीन दिन के बाद वो एनवलोप विथ पासपोर्ट और जिस पे वीज़ा लगा था वो मेरे मेलिंग एड्रेस पे यहाँ पे आ गया। तो यही था गाइस पूरा प्रोसेस। मैं रिकमेंड करना चाहता हूँ कि अगर कोई आप में से कोई लोग अगर यूरोप घूमने जाता है तो आप ये काम कर सकते हैं कि आप यूरोपियन कंट्रीज से वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि चांसेस बढ़ जाते हैं अप्रूव होने के, और यहाँ पे वेट टाइम भी बहुत कम होता है, अपॉइंटमेंट आपको बहुत आसानी से बहुत जल्दी से मिल जाती है। तो इस वीडियो में गाइस यही डिस्कस करना था। अगर आपको कोई क्वेश्चन है US visa या किसी भी कंट्री के वीज़ा रिगार्डिंग तो आप कमेंट्स में मुझसे पूछ सकते हैं। इंस्टाग्राम का हैंडल भी है, आप वहाँ भी जाके मुझे फॉलो करके आप मुझे डीएम कर सकते हैं। तो चलिए गाइस, मैं माफ़ी चाहता हूँ एक बार फिर से कि बहुत लंबे गैप का वीडियो आने लगी है, लेकिन अब मैं फ्री हो चुका हूँ, मेरी डिग्री ख़त्म हो चुकी है। अब हम ट्रैवलिंग रिज्यूम करेंगे और मैं कोशिश करूँगा कि अफ्रीकन कॉन्टिनेंट, साउथ अमेरिका और बाकी बची कुछ यूरोपियन कंट्रीज़ को एक्सप्लोर किया जाए। तो मैं आपसे मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care and stay connected.